हेलो एवरीवन, मेरा नाम है विजेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं SK web designer YouTube channel. अभी हमारे पीछे आप देख रहे होंगे कि लेनी का Smart Board है और यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे बोर्ड पे SPLIT मोड ओपन कर सकते हैं। तो बने रहें हमारे साथ। सबसे पहले नोट को क्लिक करने के बाद यह ओपन होता है। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑप्शन आता है SPLIT मोड का। इसे क्लिक करने पर ऊपर का जो दो कॉलम है, ऊपर का जो दो ऑप्शन दिखा रहा है, आ, सबसे फर्स्ट में अगर क्लिक करते हैं तो ये लेफ्ट में हमारा ये एप्लीकेशन ओपन हो जाता है, राइट क्लिक करने पे राइट में ये चला जाता है। तो हम एक एक करके आपको दिखाने वाले हैं। सबसे पहले इसको क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अभी आपने देखा कि जो एप्लीकेशन हमने ओपन किया था वो हाफ बोर्ड पे डिवाइड हो चुका है, बढ़ चुका है। दूसरा एप्लीकेशन ओपन करने के लिए फिर से हम यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन लाइक विजुअलाइजर पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर भी हमारा एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। तो अभी देखा आपने कि एक बोर्ड पे कैसे दो एप्लीकेशन को हम अलग-अलग जगह पर रख सकते हैं। इसके अलावे आप चाहें तो इस पैनल पे दो के जगह चार भाग में भी इसे बांट सकते हैं। तो उसके लिए हम फिर से हम आपको बताना चाहेंगे कैसे होता है वो। तो फिर से हम वही प्रोसेस करने वाले हैं कि सबसे पहले नोट्स पे क्लिक किया हमने। नोट्स पे क्लिक करने के बाद सेम यहाँ पे जो ऑप्शन आती है, इस ऑप्शन पे क्लिक करने पर ऊपर का जो हमने आपको बताया था ये दो पार्ट्स के लिए कि दो पार्ट्स में डिवाइड करना है। नीचे का जो दो ऑप्शन आपको और यहाँ पर दिख रहा है और यहाँ पर अगर जूम करते हैं, अगर यहाँ पर आप जूम करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं ब्लैक का किनारे कॉर्नर कॉर्नर में बनाया हुआ है स्पेसेस। तो आप देख लीजिए यहाँ पर कि ब्लैक ब्लैक स्पेस बना हुआ है। अगर इस पे क्लिक करते हैं तो ये हमारा टॉप ऊपर में लेफ्ट में चला जाता है और जस्ट इसके बगल वाले पे हम क्लिक करते हैं तो ये राइट के टॉप में चला जाता है। तो यहाँ पर क्लिक करते हैं हम। क्लिक करने के बाद जैसा आपने देखा कि ये लेफ्ट के ऊपर यानी टॉप में जा चुका है। फिर से हम दोबारा एप्लीकेशन कोई ओपन करते हैं और यहाँ पर भी सेम वही प्रोसेस रहता है कि इसे क्लिक करने पर क्लिक करने पर यहाँ पर इसका जस्ट बगल वाले पे क्लिक करते हैं तो ये एक एप्लीकेशन हमारा राइट के टॉप में चला जाता है। तीसरा एप्लीकेशन ओपन करने के लिए फिर से हम कोई एप्लीकेशन में जाते हैं। एप्लीकेशन में जाने के बाद जस्ट इसको क्लिक किया और ये इस पर क्लिक करने के बाद हम सबसे नीचे वाले को क्लिक करते हैं तो ये हमारा बॉटम में सबसे नीचे में लेफ्ट साइड में जा चुका है। एक एप्लीकेशन जैसा हमने बताया आपको कि चार एप्लीकेशन को आप यहाँ पे ओपन एक साथ कर सकते हैं। तो फिर से हम इसको करते हैं, क्लिक करने के बाद हम एक और application just like setting example setting को क्लिक किया और यहाँ पर भी सेम यही प्रोसेस करना है आपको। क्लिक करने के बाद एक और एप्लीकेशन यहाँ पे है। साथ ही यहाँ पर आप इसे अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जिसमें आपकी ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो सकती है, ज़्यादा आपको कुछ यहाँ पे वर्क करना हो। तो अभी आपने देखा कि एक स्मार्ट बोर्ड पर कैसे चार एप्लीकेशन को एक साथ रन कर सकते हैं, दो एप्लीकेशन को रन कर सकते हैं। तो अभी आपने सोच रहे हो कि जो मैं ये दिखा रहा हूँ आपको ये कौन सा कंपनी या कौन सा ब्रांड का बोर्ड है। तो हमारे पास ये जो बोर्ड है ये LEYNEEK कंपनी का बोर्ड है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह LEYNEEK कंपनी का बोर्ड है और इस बोर्ड में आपको मिल जाता है जो स्टोरेज की बात करते हैं तो चार जी बी रैम और बत्तीस जी बी रोम के साथ। साथ ही इस बोर्ड की सबसे बड़ी खासियत है कि इस बोर्ड में प्ले स्टोर अवेलेबल है, जिसके थ्रू आप कोई भी एप्लीकेशन ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं और इंस्टॉल करने के बाद आप वहीं से वहाँ पढ़ा सकते हैं। आगे इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए बने रहेंगे हमारे साथ। अगर आपको अच्छा हमारा वीडियो लगता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।